हेलो एवरीवन, यूपी में जो है स्मार्टफोन और टैबलेट मिलने की योजना आप लोगों को अच्छे से पता है कि इस योजना के तहत आप लोगों को जो लोग भी यूपी से कोई कोर्स कर रहे हैं और यूपी में रहते हैं उन लोगों के लिए एक अच्छी खासी योजना निकाली गई है। विवेकानंद योजना जो ये है जिसमें कि युवाओं को टेक्निकल डिपार्टमेंट से या आप बोल सकते हो कि टेक्नोलॉजी से ज़्यादा जोड़ने के लिए ये योजना है। इस योजना में किन किन लोगों को जो है टैबलेट एंड आप लोगों का जो है लैपटॉप मिलने वाला है, टैब मिलने वाला है, टैबलेट और आप लोग को फोन, मोबाइल फोन ये मिलने वाला है। इस पर हम बात करेंगे। साथ ही साथ में आप खुद से कैसे चेक कर सकते हो कि आप इस मोबाइल और टैब के लिए जो है एलिजिबल हो या नहीं, आप खुद से चेक करके देख सकते हो। और दूसरी चीज ये हो जाती है कि आप लोगों को जो है कब तक ये मिलेगी, किस तरह से मिलेगी, ये सारी चीजों का प्रोसेस आज इस वीडियो में बताया जाएगा। इसमें एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी आया हुआ है, उसके बारे में भी हम बात करेंगे। सो फ्रेंड्स, चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को हिट कर देना। यहाँ पर आप लोगों को टीचिंग से रिलेटेड, स्कॉलरशिप से रिलेटेड और टैब से रिलेटेड, मोबाइल फ़ोन से रिलेटेड हर योजना जो कि आपको टीचिंग से रिलेटेड है वो आप लोगों के लिए लाई जाती है। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को हिट कर दीजिएगा। जब जब जैसे भी कोई भी इंफॉर्मेशन आए जो आप लोगों के लिए जरूरी है तो आप लोगों तक इंफॉर्मेशन इमीडिएट पहुंच जाए। सबसे पहले तो आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो आया हुआ है उस पर हम देखते हैं। यहाँ पर आप देखो सभी यूनिवर्सिटीज को जो है लेटर ये लिखा गया है, ठीक है। विवेकानंद युवा सशक्तिकरण योजना अंतर्गत विकसित डीजी शक्ति पोर्टल पर 22-23 और 23-24, ये 2022-23 वर्ष और 23-24 के जो अंतिम सत्र में है यानी कि फाइनल ईयर में है, उन लोगों का जो है अपलोडिंग यानी उन लोगों का डेटा जो अपलोड है हो रहा है उसको अब टाइम आ चुका है बंद करने का, क्योंकि अब लास्ट डेट है। देखिए यहाँ पर आप अवगत है कि शासनादेश संख्या 975 18 जुलाई 2022 के अनुपालन में प्रदेश के युवाओं के तकनीकी सशक्तिकरण हेतु टैबलेट स्मार्टफोन वितरण योजना लागू की गई, जिसके क्रम में अवस्थापना एवं औद्योगिक विकास विभाग की ओर से यूपी डेस्क को नोडल संख्या के रूप में दिया गया। चलिए मैं आपको आगे दिखा देती हूँ कि आपका लास्ट डेट क्या है। तो यहाँ पर देख लो, अवगत कराना है कि डीजी शक्ति पोर्टल पर सत्र 22-23 एवं 23-24 के अंतिम वर्ष के छात्र छात्राओं के डेटा को अपलोड किए जाने की व्यवस्था बंद किए जाने का है। देखो लास्ट डेट दिया गया है 1 दिसंबर जो है 2024, ये लास्ट डेट है डेटा अपलोडिंग का। तो जो भी आपके कॉलेज वाले हैं, आपके यूनिवर्सिटी वाले हैं, उन लोगों के लिए इंफॉर्मेशन है कि वो लोग जिन्होंने अभी तक डेटा अपलोड नहीं किया है वो कर दे। उनके पास अब टाइम बहुत ही कम है, आप मान सकते हो एक दिन का टाइम ही बचा हुआ है। तो ये जो है मे बी सभी कॉलेजेस वाले ने कर ही दिया होगा, क्योंकि ये इंफॉर्मेशन कॉलेज को और कुल सचिव को जो है दिया गया था, तो उन लोग तक इंफॉर्मेशन पहुंची गई होगी। अभी आप लोग ये जान लो कि ये इंफॉर्मेशन आ गई है कि अब 1 दिसंबर तक लास्ट डेट है डेटा अपलोडिंग का।
अब आप लोगों को जो है टैब और जो मोबाइल है दोनों में से कोई आपको मिलने वाला है। अब आप खुद से भी चेक करके देख सकते हो कि ये मिलेगा कैसे। चलिए मैं आपको दिखाती हूँ कि आप चेक कैसे करेंगे। देखो ये है डीजी शक्ति, ये डीजी शक्ति का आपको जो है ओपन करना है। अब आप पूछोगे मैम इसको ओपन कैसे करेंगे, चलिए मैं ये भी बता दूं। यहाँ पर आ जाते हैं हम लोग, <clears throat> थोड़ा मैं पूरा बैक लेकर के आपको जाऊंगी ताकि आपको कुछ भी डाउट ना रहे। आप क्रोम में या कोई भी ब्राउजर में आ जाओगे, डीजी शक्ति यहाँ पे लिखोगे। डीजी शक्ति आपने जब लिखा है तो यहाँ पे देखोगे डीजी शक्ति eKYC है ना, इस पर क्लिक करोगे। जब आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे डीजी शक्ति eKYC link यहाँ पे क्लिक here है, उसको क्लिक करोगे। जब आप इसको क्लिक करते हो तो आपको इस तरह का इंटरफेस ओपन हो रहा है जिसमें आपकी यूनिवर्सिटी को पूछेगा, जिसमें आपके कॉलेज का नाम पूछेगा और आपका एनरोलमेंट नंबर पूछेगा, ठीक है। और जब ये सारी चीजें आप डाल दोगे तो आप लोगों का जो लिस्ट है, यानी कि आप लोगों का जो नाम है, एड्रेस है, उसमें आपको आ जाएगा कि आप एलिजिबल हो या नहीं। जैसे कि मान लेते हैं यहाँ पे मानो हमने कोई यूनिवर्सिटी चुन लिया, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी हमने चुन लिया, ठीक है। इसमें आप लोगों को कॉलेज का नाम आएगा, AMU campus Aligarh है, ये हमने ले लिया। एनरोलमेंट नंबर जिसका जो रहेगा वो अपना डालोगे। कैप्चा जो है ये आपको यहाँ पे डालना है। एनरोलमेंट नंबर ही बहुत ज्यादा जरूरी है ताकि आपका डिटेल वहां तक पहुंचा है या नहीं ये पता चल जाएगा, आपका डेटा अपलोड किया गया है या नहीं ये पता चल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे एनरोलमेंट नंबर डाल के और ये वाला जो है कैप्चा यहाँ डाल के सर्च करोगे। जब आप सर्च करोगे तो आपको इस तरह का ओपन होगा। देखो इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा जिसमें आपका नाम, जिसमें आपका एनरोलमेंट नंबर रहेगा, एनरोलमेंट नंबर रहेगा, जिसमें आपका वहां पे नाम रहेगा, यहाँ पे फादर्स नेम, मदर्स नेम रहेगा, ईमेल आईडी जो आपने डाला है वो रहेगा, मोबाइल नंबर रहेगा और यहाँ पर आप लोग का वेरिफिकेशन स्टेटस जो कि यहाँ रहेगा वेरीफाइड लिखा हुआ रहेगा, ठीक है। ये क्या लिखा हुआ रहेगा, वेरीफाइड। अगर ये वेरीफाइड लिखा हुआ है तो that means कि आपको जो है टैब या मोबाइल आपको मिलेगा, आपका सब कुछ सही है, बिल्कुल मिल जाएगा। लेकिन अगर यहाँ वेरीफाइड की जगह पेंडिंग लिखा हुआ है तो आपको जो है पहले यहाँ पर ये काम करना होगा कि ये वेरीफाइड हो। इसके लिए आप अपने कॉलेज से कांटेक्ट कीजिए, वहां से कर सकते हो, ऑनलाइन खुद से भी कर सकते हो, लेकिन ज़्यादा अच्छा रहेगा कि आप कॉलेज से ही कांटेक्ट करके वहां से ठीक करा लो, ठीक है। तो ये चीजें हैं, आप लोग खुद से जो है चेक कर सकते हैं कि आपको मोबाइल या आपका जो है टैब टैबलेट जो मिलने वाला है वो मिलेगा या नहीं। किस तरह से करना है मैंने आपको बता ही दिया है। कल तक जो है 1 दिसंबर तक जो है डेटा अपलोड किया जाएगा और उसके बाद से सारे कॉलेज वाले को लिस्ट आने लगेगा, उन लोगों को लिस्ट मिलेगा कि किस किस का नाम है, आपको मिलेगा या नहीं इसके लिए कॉलेज के कांटेक्ट में रहना ही होगा, क्योंकि ये सारी चीजें आपको कॉलेज वाले ही देंगे। अब ऐसा नहीं कि आपके एड्रेस पे आएगा, आपको कॉलेज जाना होगा, वहां पर आप लोगों को कॉलेज में लिस्ट एक पेस्ट किया हुआ मिलेगा जिसमें आपका नाम रहेगा, आपको मिलना होगा तो, और वहां से आपको कॉलेज वाले हैंडओवर करेंगे, चाहे आपको टैबलेट मिले या फोन मिले। समझ में आया? तो ये अब योजना जो है, इस योजना का लाभ जो है अब आप लोगों को मिलने वाला है, तो रेडी रहिए। 1 दिसंबर लास्ट डेट है डेटा अपलोड का, और उसके बाद से ये काम होगा। और उम्मीद ऐसा है कि दिसंबर के लास्ट तक में जो है कॉलेजेस अब देना स्टार्ट कर देंगे, और या नहीं तो जनवरी में तो डेफिनेटली मिलेगा ही मिलेगा। यही चीजें हैं। लेकिन इसके लिए मैं फिर से बोलूंगी, हमारा वीडियो तो आप देख रहे हो, सही बात है इन्फॉर्मेशन के लिए, लेकिन अपने कॉलेज के कॉन्टेक्ट में जरूर रहना, क्योंकि ये स्कॉलरशिप नहीं है कि डायरेक्टली आपके अकाउंट में आ जाएगा। इसके लिए आपको कॉलेज जाना ही होगा लेने को, इसीलिए कॉलेज के कांटेक्ट में रहना कि कब आ रहा है, क्या है, और ये सारी चीज़ों को आपको इन्फॉर्मेशन रखना है। अगर आपके कॉलेज वाले बोलेंगे नहीं हमें तो ऐसा कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो हम ये जो आपको ये दिखाया जा रहा है जो नोटिस है, ऑफिशियल नोटिस है ये, तो ये नोटिस हम लोग जो है अपने टेलीग्राम पर दे देंगे, तो उसका आप लोग स्क्रीनशॉट ले लेना और अपने कॉलेज को दिखा देना कि सर देखिए ये नोटिस आया और ये ऑफिशियल नोटिस है, तो इसको आप देख लीजिए। यहाँ पर हम लोगों को ये बताया जा रहा है कि 1 दिसंबर लास्ट है, उसके बाद ये प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। फिर उसके बाद देखना वो क्या बोलते हैं, मतलब उनको पता होना चाहिए कि हाँ आपको इसके बारे में नॉलेज है, और जिनको नॉलेज होता है उनसे आपको पता भी है कि सभी लोग डरते हैं, तो इसीलिए इसके बारे में नॉलेज हम देंगे आपको, और बस काम आपको करना है और अपना हक जो भी आपका अधिकार है, हक है, वो ले लेना है। ठीक है, इससे रिलेटेड कोई और अपडेट होगा तो डेफिनेटली आपको इसी चैनल के माध्यम से इन्फॉर्म किया जाएगा। Till then take care.